इन दिनों Whatsapp चैट्स ने तहलका मचा रखा है। लगातार end to end encrypted chat करने वालों की चैट्स लीक हो रही हैं। Whatsapp के दावों की धज्जियाँ उड़ गई हैं। Whatsapp को लोग सेफ मानते थे कि Whatsapp में की गई चैट कोई थर्ड पार्टी उसे एक्सेस नहीं कर सकती, पर इन दिनों बॉलीवुड के सितारों की Whatsapp चैट हर इंसान के फ़ोन में है। अब ऐसे में Whatsapp कंपनी की, यानी Facebook ने खरीद लिया, उनकी सफाई आई है। क्या मतलब है Whatsapp चैट क्या आपकी लीक हो सकती है, कोई पढ़ सकता है, क्या है तकनीकी मामला, मैं आपको समझाती हूँ इस वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। ये मसला सुशांत सिंह राजपूत के केस में शुरू हुआ था, लेकिन तब से लेकर ड्रग को लेकर के नए-नए मामले देखने में आ रहे हैं और बहुत सारे लोगों के चैट सामने आए। दीपिका पादुकोण का मुद्दा सुर्खियों में रहा। अब ये चैट उनकी 2017 के सामने आई है। Whatsapp का ये दावा है कि उनकी सारी chats end to end encrypted होती है, जिसका मतलब है कि सिर्फ चैट भेजने वाला और उसे रिसीव करने वाला, ये दो लोग ही पढ़ सकते हैं, उनके बीच में कोई भी तीसरा इसे एक्सेस नहीं कर सकता है। अब ये क्योंकि ये किसी सर्वर पर सेव नहीं होती, Whatsapp चैट जो है, मैसेजेस जो है वो सर्वर पर सेव होते हैं, पर Whatsapp चैट सर्वर पर सेव नहीं होती। अब लेकिन सुशांत सिंह राजपूत की मौत की गुत्थी सुलझाते वक्त जब ये चैट्स लीक हुई हैं तो इस मुद्दे पर सवाल उठ रहे हैं। ऐसे में लोगों का विश्वास जीतने के लिए Whatsapp ने अपने ऑफिशियल स्टेटमेंट और ब्लॉग के जरिए यूजर्स को समझाने की कोशिश की है कि चैट कैसे लीक हुई। तो उनके स्टेटमेंट के हिसाब से एंड टू एंड एनक्रिप्टेड जो Whatsapp चैट सभी को प्रोटेक्ट करती है, चैट को सेंडर और रिसीवर के अलावा कोई पढ़ नहीं सकता, क्योंकि Whatsapp पर लॉगिन फ़ोन नंबर के जरिए होता है। कंपनी ऑपरेटिंग सिस्टम मैन्युफैक्चरर्स की सारी गाइडलाइंस मानती है, जिसकी वजह से सिर्फ फ़ोन डिवाइस पर ही चैट सेव होती है। अगर आप लैपटॉप पे करते हैं तो आपकी वो चैट चली जाती है, सेव नहीं होती है। इसके अलावा Whatsapp एक यूज़र को चैट फर्दर प्रोटेक्ट करने के लिए पासवर्ड, जो आपका पासवर्ड होता है, जो आप नंबर पासवर्ड होता है, और बायोमेट्रिक आईडी देता है। बायोमेट्रिक आईडी यानी आपकी आईज़ और जो चीज़ें आपको थंब का, फेस का, जो भी, वो आपकी बायोमेट्रिक आईडी होती है, ताकि आपकी हैंडसेट पे जो चैट है वो किसी और को ना मिल सके। तब सवाल यह है कि दीपिका पादुकोण की चैट कैसे लीक हुई? तो दरअसल जया साहा, जिनके जरिए दीपिका और उनकी मैनेजर करिश्मा की चैट एनसीबी के हाथ लगी। बताया जा रहा है कि जया ने अपनी Whatsapp चैट को बैकअप गूगल ड्राइव या एप्पल के आईक्लाउड पर लिया था, यानी वो कनेक्टेड थी उनकी चैट, उनकी चैट वहां पर सेव हो रही थी। गौरतलब है कि ड्रग से जुड़ी चैट एक Whatsapp ग्रुप में हो रही थी और ये सब जया उनका हिस्सा थी। तो उनकी चैट जब वहां पर बैकअप हुई तो उसी चैट में, चूंकि उस ग्रुप का हिस्सा दीपिका भी थी, करिश्मा भी थी, वो चैट वहाँ पर सेव हो गई। तो बैकअप प्लेटफॉर्म Whatsapp की end to end encryption policy में कवर नहीं होता। अगर कोई भी जांच एजेंसी किसी सस्पेक्ट के फ़ोन के डाटा को किसी दूसरे डिवाइस पर, मतलब मेरा फ़ोन है, अगर आपके डिवाइस पर कॉपी करेगी तो नॉर्मल नहीं कर सकती, कॉपी नहीं कर सकते हैं। मेरे ही फ़ोन का मेरे आईडी से कर सकते, दूसरे आईडी पर नहीं कर सकते। आपने देखा होगा एप्पल में तो ऐसा ही होता है। तो फ़ोन क्लोनिंग का इस्तेमाल होता है। फ़ोन क्लोनिंग के ज़रिए बैकड अप चैट्स पढ़े जा सकते हैं और उसमें डिलीटेड चैट भी पढ़े जा सकते हैं, क्योंकि कॉपी पेस्ट नहीं करते बल्कि क्लोनिंग करते हैं। क्लोनिंग करने में इमेजिन इमेजिंग टेक्निक से bit by bit data copy किया जाता है, यहाँ तक कि डिलीट किया हुआ डेटा भी कॉपी कर लिया जाता है और ऐसे ही संदिग्ध जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। तो एक ये डिटेल्ड, ये जांच एजेंसीज क्लोनिंग को इस्तेमाल करती हैं अधिकतर, जो इंक्वायरी एजेंसीज हैं, सीबीआई, एफबीआई, बाकी सब लोग। तो ये Whatsapp ने अपनी ऑफिशियल साइट पर लोगों का विश्वास जीतने के लिए ये दिया है, क्योंकि Facebook ने रिसेंटली Whatsapp को टेक ओवर किया तो एक कई सवाल उठने लगे थे कि क्या Whatsapp सेफ़ है, क्या आपकी चैट जो आप करते हैं वो सेफ़ है, या कोई भी आसानी से उसको रिकवर कर सकता है, पा सकता है, ब्रीच कर सकता है। Whatsapp का जवाब, कितने कन्विंस हुए आप? फ़ोन क्लोनिंग से डर लगता है आपको? ज़रूर बताइए। बने रहिए मेरे साथ, लगातार खबरों का सिलसिला जारी है।